सादर नमस्कार, एनएमओ मेंबरशिप पोर्टल पर आप सभी का स्वागत है। MBBS, बीडीएस के छात्र और चिकित्सक एनएमओ की सदस्यता ऑनलाइन माध्यम से ले सकते हैं। मैं एनएमओ मेंबरशिप पोर्टल पर विस्तार से आवेदन की प्रक्रिया की जानकारी साझा करूंगा, जिससे आप सभी को सदस्यता के लिए आवेदन की सुविधा होगी।
यहाँ पर आपको नीचे में एक विकल्प मिलेगा बिकम अ मेंबर, आपको फिर इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको सेलेक्ट मेंबरशिप पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखते हैं, single doctor membership, couple doctor membership, student membership. Single doctor membership और Couple डॉक्टर मेंबरशिप उनके लिए है जो एक डॉक्टर हैं और वो अपना ग्रेजुएशन पूरा कर चुके हैं। सिंगल डॉक्टर मेंबरशिप में जब आप रजिस्टर करेंगे तो आपको वहाँ अपना मेडिकल लाइसेंस नंबर और बाकी चीज़ें भरनी हैं। लेकिन अगर आप Couple डॉक्टर मेंबरशिप में रजिस्टर करते हैं तो आपको वहाँ पर अपना मेडिकल लाइसेंस नंबर और अपने पार्टनर का मेडिकल लाइसेंस नंबर और बाकी डिटेल्स भरनी है।
तो आइए अब हम देखते हैं Couple डॉक्टर मेंबरशिप। तो इसमें भी आपको वैसे ही सारे डिटेल्स भरने हैं जैसे आपने सिंगल डॉक्टर मेंबरशिप में भरे थे। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर वगैरह भरना है, फोटोग्राफ अपलोड करना है, ब्लड ग्रुप, ईमेल और फ़ोन नंबर और एप्लीकेंट सिग्नेचर डालना है। तो इसके बाद यहाँ पर आपको अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डालना है, अपना हाईएस्ट मेडिकल डिग्री, जिस भी स्टेट में आपका कॉलेज था वो कॉलेज का नाम और अपना मेडिकल लाइसेंस नंबर डालना है। फिर अपना मेडिकल लाइसेंस आईडी आपको यहाँ पर उसका फ़ोटो अपलोड करना है। तो यहाँ पर आपको अपने स्पाउस डिटेल डालना है, उसमें आपको उनका नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर और फोटोग्राफ अपलोड करना है। उसके बाद ब्लड ग्रुप, ईमेल और उनका मोबाइल नंबर डालना है और उनका सिग्नेचर अपलोड करना है। फिर यहाँ पर आपको अपने स्पाउस एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की डिटेल भरनी है, हाईएस्ट मेडिकल डिग्री, स्टेट, जिस भी स्टेट में कॉलेज है, उसके बाद कॉलेज का नाम, लाइसेंस नंबर और मेडिकल लाइसेंस का आईडी अपलोड करना है आपको यहाँ पर। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना एड्रेस फिल करना है, स्टेट, सिटी का नाम और पिन कोड डालना है। उसके बाद एसोसिएशन विद एनएमओ में आपको एनएमओ का स्टेट, फिर जिस भी प्रांत में आपको एनएमओ है वो, और जो भी आपके प्राइमरी एनएमओ यूनिट का नाम है वो डालना है। फिर नेम ऑफ रेफरिंग पर्सन में जिस भी व्यक्ति से आपको एनएमओ के बारे में पता चला उसका नाम डालना है। फिर उस व्यक्ति का आपको एनएमओ का मेंबरशिप नंबर डालना है, उस व्यक्ति का कॉन्टैक्ट नंबर डालना है और एनएमओ स्टेट सेक्रेटरी ईमेल में आपको अपने स्टेट के एनएमओ के सेक्रेटरी का ईमेल डालना है। हर स्टेट का सेक्रेटरी अलग रहता है तो उसका ईमेल आपको अपने स्टेट के अकॉर्डिंग डालना है। फिर उसके बाद आपको प्रोसीड टू पे पर क्लिक करके शुल्क का भुगतान करना है और आपका रजिस्ट्रेशन पूरा हो जाएगा।